नमस्कार दोस्तों दोस्तों और जैसा कि सब लोगों को इंतज़ार था कि बिहार लोक सेवा आयोग का कब आएगा नोटिफिकेशन और ऑफिशियल notification जो है ना अब जा कर के आया है। देखिए ये जो है ना वो एक तरीके से पूरी तरह से छल है एग्जामिनर्स के साथ। जितने बिहार के एग्जामिनर्स हैं ना उनके साथ एकदम से अच्छा छल इसको बोल सकते हैं, क्योंकि बीच में यूपीएससी का मेंस का एग्जामिनेशन पड़ता है और जिनका सेंटर दूसरे जगह होगा उनकी जो पूरी एग्जामिनेशंस है वो बिगड़ने का डर होगा कि अगर जल्दी से जल्दी उनको अगर कवर अगर करना है डिस्टेंस को तो फिर उनको फ़्लाइट पकड़नी पड़ेगी, रिटर्न फ़्लाइट की फ़्लाइट से आएंगे और जाएंगे। यानी कि अब जो है ना मिडिल क्लास, ऊपर मिडिल क्लास के लोग जो है ना वो समझिए जो पढ़ाई कैसे करेंगे, वो अलग इश्यूज़ है उसका। तो देखिए मैं notification को पढ़ के सुनाता हूँ। सड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता पर पुनर्परीक्षा दिनांक इक्कीस नौ दो हज़ार बाईस बुधवार को बारह बजे मध्याह्न से दो बजे अपराह्न तक एकल पाली में आयोजित की जाएगी। इस संबंध में आयोग के द्वारा दिनांक एक नौ दो हज़ार बाईस को प्रेस नोट जारी किया जा चुका है। यह परीक्षा वस्तुनिष्ठ प्रकृति की है। अभ्यर्थी ग्यारह बजे पूर्वाह्न तक परीक्षा केंद्र में प्रवेश कर लें। उक्त परीक्षा का ई प्रवेश पत्र आयोग के वेबसाइट पर दिनांक चौदह नौ दो हज़ार बाईस को अपलोड कर दिया जाएगा। अभ्यर्थी प्रवेश पत्र डाउनलोड करने हेतु अंतिम समय का इंतजार नहीं करेंगे। उम्मीदवार अपना प्रवेश पत्र आयोग के वेबसाइट अथवा मतलब आयोग के वेबसाइट से जो है ना वो डाउनलोड कर लेंगे, स्पीड पोस्ट से नहीं भेजा जाएगा। तो ये है, ये थोड़ा सा दुखद रहा मामला, क्योंकि इतनी जल्दबाजी में जो है ये काम नहीं करना चाहिए था। और काफ़ी लोगों को उम्मीद थी कि कुछ बदलेगा, मामला बदलेगा, क्योंकि यूपीएससी का एग्ज़ाम जो होता है ना वो बहुत अच्छा एग्ज़ाम होता है और जब तक आदमी सेलेक्ट ना हो जाए तब तक विद्यार्थी सारे एग्ज़ाम्स देते हैं। तो चलिए, बिहार सरकार को जो है थोड़ी सी सद्बुद्धि आई। वैसे कहा जाता है कि आयोग जो है वो स्वतंत्र है, लेकिन प्रैक्टिकली ऐसा दिखता नहीं है। आयोग जो होता है ना उसके ऊपर भी कई सारा प्रेशर होता है, सरकार का प्रेशर तो उसके ऊपर होता ही होता है। और BPSC ने जिस तरीके से एक परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट्स का जिस तरह से सेटिंग के ज़रिए एंट्री अपने यहाँ कर रखा है, ये भी काफ़ी दुखद है। चलिए अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे हम लोग जस्ट ही। धन्यवाद।